नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे सहायक सांख्यिकी अधिकारी ASO 2020 का। यदि x के सभी मानों को 2 से विभाजित कर दिया जाए तथा y के सभी मानों को 2 से गुणा कर दिया जाए तो नए प्रतीपगमन गुणांक बी वाई एक्स डैश का मान होगा बी वाई एक्स के बराबर बी वाई एक्स का 2 गुणा, बी वाई एक्स का 4 गुणा, बी वाई एक्स का 8 गुणा। If each value of x is divided by 2 and of y is multiplied by 2, then byx dash by coded value is same as byx. Second option है twice of byx, third option है fourth time of byx और फोर्थ ऑप्शन है 8 times of byx। तो हमें क्या दे रखा है कि जो x की जो ईच वैल्यू है उसको 2 से डिवाइडेड किया गया है, 2 से विभाजित किया गया है, और y की जो ईच वैल्यू है उसको 2 से मल्टीप्लाई किया गया है। और हमें प्रतीपगमन गुणांक, जिसे हम समाश्रयण गुणांक भी कहते हैं, यानी हमें REGRESSION कोफिशिएंट है, जो न्यू REGRESSION कोफिशिएंट है उसकी वैल्यू पूछी है, तो उस पर क्या इफेक्ट होगा वो हमें बताना है। पहले भी इस क्वेश्चन को एक दो फॉर्मूले से ट्राई करते हैं, फिर देखेंगे कि कैसे इसको एग्जाम में कम से कम टाइम में कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो बी वाई एक्स है इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N, और अपॉन में सिर्फ एक्स के पद आते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं वाई की जगह एक्स रखूँगा तो सिग्मा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे भी अगर वाई के एक्स स्थान पे एक्स रखूँगा तो वाई को एक्स से रिप्लेस करेंगे तो सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर अपॉन एन। ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो हमारा जो न्यू REGRESSION कोफिशिएंट है बी वाई एक्स डैश, उसमें हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू जितनी भी है उनको 2 से डिवाइड करना है और वाई की जितनी भी वैल्यू है उनको 2 से मल्टीप्लाई करना है। तो मैंने लिखा sigma X by two into two Y, sigma X by two into sigma two Y, और यहाँ पे अपॉन में एन है वो एज it is रहेगा, सिग्मा एक्स बाई टू का whole square minus sigma X by two का होल स्क्वायर अपॉन एन। ये हमारा हमने फॉर्मूले में जहाँ पे भी x था उसको x by two से रिप्लेस किया है और y को टू वाई से रिप्लेस किया है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएंगे। इसी प्रकार यहाँ से वन बाई टू कॉमन आएगा, यहाँ से टू कॉमन आएगा, वो भी कैंसिल हो जाएंगे। तो न्यूमरेटर तो वो एज it is मिल जाएगा sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon N, और डिनोमिनेटर में यहाँ से वन बाई फोर कॉमन आएगा तो वन बाई फोर, और यहाँ से भी वन बाई टू का होल स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर यहाँ से भी कॉमन आ जाएगा। तो कंप्लीट से अगर वन बाई फोर कॉमन लेंगे तो मुझे मिलेगा sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर अपॉन एन। और ये जो वन बाई फोर है ये हो जाएगा फोर में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये जो बाकी का जो फॉर्मूला है वो अगर मैं इस इक्वेशन वन से पुट करूं तो मुझे मिलेगा बी वाई एक्स। तो इसका मतलब जो नया REGRESSION कोफिशिएंट है वो REGRESSION कोफिशिएंट का फोर टाइम्स है, चार गुना है। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। इसी क्वेश्चन को अगर हम दूसरे फॉर्मूले से ट्राई करें तो बी वाई एक्स बराबर होता है covariance between x y upon variance of x, या मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ covariance between x y upon sigma x का होल स्क्वायर। तो अगर हमें न्यू REGRESSION कोफिशिएंट यानी नया समाश्रयण गुणांक ज्ञात करना है तो उसमें हमें जो x है उसको x बाई टू से रिप्लेस करना पड़ेगा और y की वैल्यू को टू वाई से रिप्लेस करनी पड़ेगी। यानी हमें इस प्रकार लिखना पड़ेगा covariance between x by two comma two y और variance of x by two. तो हमें पता है कि covariance of h x comma k y होता है उसकी वैल्यू होती है h into k covariance between x comma y. तो अगर ये फॉर्मूला अगर मैं काम में लूँ तो मुझे मिलेगा one by two into two covariance between x comma y और वेरिएंस ऑफ ए एक्स। तो वेरिएंस ऑफ अगर ए एक्स है उसकी वैल्यू होती है a square variance of x. तो अगर ये फॉर्मूला अगर हम अप्लाई करें यहाँ पे तो यहाँ पे ए की वैल्यू वन बाई टू है तो वन बाई टू का square into variance of x, two से टू कैंसिल, ये वन बाई फोर और न्यूमरेटर में जाएगा तो फोर, फोर इंटू, और इसकी जगह मैं अगर इसके इस इक्वेशन से वैल्यू रखूँ तो बी वाई एक्स। तो अगेन हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो four times of b y x आ गया। तो ये तो हमने फॉर्मूले से किया। फॉर्मूले से करने का फ़ायदा ये है कि हमें फॉर्मूले रिवाइज हो जाते हैं और फॉर्मूले जितने रिवाइज करेंगे उतना ही हमारे एग्जाम तक स्टेबल रहेंगे। लेकिन एग्जाम में हमें मिनिमम टाइम में क्वेश्चन करना होता है तो उसको फिर हम कैसे करें। तो सबसे पहले अगर हम जो शॉर्टेस्ट मेथड है उसको पहले मैं डिटेल से समझा देता हूँ कि b y x line of regression की बात करें तो वो होती है y on x, b y on x, तो y minus y bar upon x minus x bar, numerator में y डिनोमिनेटर में x के पद। तो ये हमारा फॉर्मूला हो गया। अगर इसमें अगर मैं y को किससे रिप्लेस करूंगा, हमने देखो y को रिप्लेस किया टू वाई से और x को एक्स बाई टू से, तो y को टू वाई से तो y bar two y bar से रिप्लेस हो जाएगा, x को एक्स बाई टू से तो x बार है वो एक्स बार बाई टू से रिप्लेस हो जाएगा।
ऊपर से टू कॉमन आएगा, न्यूमरेटर से टू कॉमन लिया और डिनोमिनेटर से वन बाई टू कॉमन लिया, तो हमारा फॉर्मूला हो जाएगा y minus y bar upon x minus x bar. ये वन बाई टू न्यूमरेटर में जाएगा तो फोर हो जाएगा, तो फोर टाइम्स, और इसकी वैल्यू मैं इस इक्वेशन से रख सकता हूँ बी वाई एक्स। तो हमें क्या मिला, बी वाई एक्स दोबारा four times of b y x मिल गया। और हमें एग्जाम में जब क्वेश्चन करना है तो ये फॉर्मूला तो हमने पूरा अप्लाई किया है एग्जाम में b y x means y upon x. तो वाई अपॉन एक्स का मतलब क्या हुआ, इन्होंने कहा अगर कोई एक्स को ए से मल्टीप्लाई कर दें यानी एक्स रिप्लेस कर दें, और वाई को अगर बी से मल्टीप्लाई कर दें यानी बी वाई से मल्टीप्लाई कर दें, तो ए इंटू बी नहीं आता, इनका मल्टीप्लाई नहीं आता, ए अपॉन बी या बी अपॉन ए आता है। दोनों मैंने मल्टीप्लाई किए हैं भाई। तो अगर ए और बी दोनों को अगर x को a से y को b से मल्टीप्लाई किया तो ए बी ना आकर या तो a अपॉन बी आएगा या b अपॉन ए आएगा। डिपेंड करता है कि बी वाई एक्स का नया मान पूछा है या बी एक्स वाई का नया मान पूछा है, तो उस पर डिपेंड करता है। अगर बी एक्स वाई डैश का नया मान पूछेंगे तो एक्स अपॉन वाई, तो एक्स अपॉन वाई यानी ए अपॉन बी, तो हमारा आंसर आएगा a upon b times of b x y. और अगर हमें कहे कि बी वाई एक्स डैश पूछा है तो इसका मतलब वाई अपॉन एक्स, तो वाई अपॉन एक्स यानी बी अपॉन ए कि, किसका, बी वाई एक्स का, तो बी वाई एक्स का बी अपॉन ए टाइम्स। तो हमें क्या क्या है, एक्स की वैल्यू है वो एक्स बाई टू, तो ए की वैल्यू यहाँ पे हाफ है, ए की वैल्यू हाफ है, टू से डिवाइड करना इसका मतलब वन बाई टू से मल्टीप्लाई करना, और यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर रखा है तो x की वैल्यू को वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया, y की वैल्यू को टू से मल्टीप्लाई किया, और हमें ये वैल्यू पूछी है तो y की वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई किया, टू से, x की वैल्यू को वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया बी वाई एक्स, और सोल्व करने पर फोर बी वाई एक्स। तो सिंपल सा ये फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में आपको क्या करना है, बी वाई एक्स डैश है उसमें y को टू वाई से रिप्लेस करना है, x को एक्स बाई टू से, और four into y upon x, और y अपॉन एक्स को दोबारा रिप्लेस किया बी वाई एक्स के। तो माइंड कैलकुलेशन है, अगर आपको इतना लिख दिया तो ये स्टेप लिखते ही आपको इतना लिखने की जरूरत नहीं है, एक स्टेप में आपका आंसर प्राप्त हो जाएगा।